हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग भारत के प्रसिद्ध snake catcher और स्नेक सेवर मुरलीवाले हौसला के बारे में बात करने वाले हैं। आजकल सोशल मीडिया पर मौजूद सस्ते दर्जे के पत्रकारों ने मुरलीवाले हौसला के खिलाफ बेबुनियाद और अनर्गल आरोप लगा करके उन्हें बदनाम करने का साजिश रच रहे हैं। आप में से जो भी फ्रेंड्स ये नहीं जानते हैं कि ये मुरलीवाले हौसला कौन है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये उत्तर प्रदेश के जौनपुर ज़िले से आते हैं और ये बरसों से सांप पकड़ने का काम करते आए हैं। अगर आप इनके वीडियोज़ को देखेंगे जो कि यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा मौजूद हैं, तो आप पाएंगे कि इन्हें हर तरह के सांप को पकड़ने में बहुत ज़्यादा महारत हासिल है। मुरलीवाले हौसला लोगों में बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हैं और इनकी लोकप्रियता का अंदाज़ा आप इसी से लगा सकते हैं कि यूट्यूब पे इनका मुरलीवाले हौसला के नाम से एक चैनल है जिनमें इनके सब्सक्राइबर्स की संख्या अठहत्तर लाख के आसपास है। दरअसल मुरलीवाले हौसला की यही प्रसिद्धि अब कुछ लोगों की आंखों की किरकिरी बन गई है, जिसके चलते कुछ घटिया दर्जे के पत्रकार इन पर बेबुनियाद आरोप लगाकर सस्ती लोकप्रियता पाने के लालच में इन्हें बदनाम करने की साजिश रच रहे हैं। इन सस्ते दर्जे पत्रकारों में से एक पत्रकार हैं जो कि सोशल मीडिया ऐप फेसबुक पर एक्टिव रहते हैं। फेसबुक पर इनका पेज भी है, लेकिन मैं उस पेज का नाम नहीं लूँगा। इसलिए नहीं लूँगा कि मुरलीवाले हौसला के नाम पे इनके पेज को देखने के लिए बहुत सारे लोग वहाँ पहुँच जाएंगे, इसलिए मैं उनकी पॉपुलैरिटी नहीं चाहता, इसलिए मैं उनका नाम पेज का नहीं लूँगा। लेकिन मैं ये आपको ये बताऊंगा कि वो अपने पेज पे तरह-तरह के वीडियो अलग-अलग टॉपिक्स पे डालते रहते हैं अपनी पॉपुलैरिटी को बढ़ाने के लिए। अगर आप कभी उनका पेज देखेंगे तो पाएंगे कि उनका बातचीत करने का तरीका जो है बहुत ही घटिया तरीके का होता है और बहुत सस्ते दर्जे की बातें करते हैं। रहा सवाल कि उनका पेज का मैं नाम भी नहीं लूँगा और उन पत्रकार जी का भी मैं नाम नहीं लूँगा, नहीं तो उसके ज़रिए भी मुरलीवाले हौसला की बदौलत उनका व्यू बढ़ेगा। तो मैं उनकी प्रसिद्धि बिल्कुल नहीं चाहता, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि वो दोनों हाथों से दिव्यांग हैं। बस इतना जान लीजिए, मैं उनको इस वीडियो में दिव्यांग कह करके पुकारूंगा। एक दिन मैं फेसबुक चला रहा था, तभी अनजाने में फेसबुक चलाते हुए मैं दिव्यांग पत्रकार के उस पेज पे पहुंच गया जहां इन्होंने मुरलीवाले हौसला की एक वीडियो के ऊपर तस्वीर लगा रखी थी। स्वाभाविक रूप से मैं वीडियो देखता हूं, मुरलीवाले हौसला जी का वीडियो मैं लगातार देखता हूं और मैंने उस वीडियो को क्लिक कर दिया, चूँकि उस पर मुरलीवाले हौसला जी का तस्वीर लगा हुआ था। और मैं जब उस वीडियो में गया तो मैंने देखा कि कई तरह की अनर्गल बातें इस दिव्यांग पत्रकार ने की है। चूँकि इस दिव्यांग पत्रकार को मैं दिव्यांग इसलिए कह रहा हूँ कि इसके दोनों हाथ नहीं हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये सिर्फ हाथों से ही नहीं, ये पत्रकार अपने दिमाग से भी अब दिव्यांग हो चुका है। जब मैंने इस तथाकथित दिव्यांग पत्रकार के द्वारा डाले गए वीडियो को क्लिक करके प्ले किया तो मैंने पाया कि इसने मुरलीवाले हौसला जी को इस वीडियो में खूब जमकर जी भर भर करके कोसा है। अपने वीडियो में इस दिव्यांग पत्रकार ने मुरलीवाले हौसला जी के खिलाफ क्या बोला है वो आप शुरुआत उसका सुनिए।
इस तस्वीर को देखकर चौंकिए मत, यह तस्वीर कुछ अलग बयां करती होगी, लेकिन लगता नहीं है कि इस तस्वीर से आप वाकई में वाकिफ नहीं हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं मुरली वाले हौसले का। यह कोई तस्वीर किसी इच्छाधारी नाग नागिन का नहीं है, बल्कि यह जाने माने सांपों को बचाने वाले मुरली वाला हौसला जौनपुरिया का है। इस तस्वीर को देखकर आप लोग समझते होंगे कि इच्छाधारी नाग नागिन तो दिमाग से हटा दीजिए, ये कोई इच्छाधारी नाग नागिन नहीं है, बल्कि ये नाग नागिन को पकड़ने वाला एक ऐसा सपेरा कह लीजिए या जो भी कह लीजिए।
इस वीडियो के शुरुआत में दिव्यांग ने जो बातें कही हैं उसको सुन करके तो यही लगता है कि ये दिव्यांग पत्रकार भाई या तो हीन भावना का शिकार है या अपने चैनल को लोगों की नज़रों में पॉपुलर करना चाहता है, या फिर किसी बात पे मुरली वाले हौसला जी से बहुत ही नाराज़ है, जो कि आगे खुद ही अपने वीडियो में स्वीकार भी करता है। ये दिव्यांग पत्रकार किस कारण से मुरली वाले हौसला जी से इतना नाराज़ है, इसका खुलासा खुद उसने अपने वीडियो में किया है, ये सुनिए।
तो दोस्तों नमस्कार, जैसा आपने देखा, मैंने जिसको दिखाया वो एक अलग अद्भुत इंसान है। इंसान है सिर्फ, कोई भगवान का अवतार नहीं है। इसकी कहानी मैं थोड़ा सा बताता हूं। मैं खुद गया था इनके घर, कम से कम इनके घर पे 10 से 50 सांप हमेशा रहते हैं। मैं खुद गवाह हूं। मैं गया था वीडियो करने के लिए, लेकिन वीडियो भी किसी को बनाने नहीं देते हैं घर का। इतनी बड़ी रंगदारी करते हैं मुरली वाले साहब। चलिए थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं मुरली वाले हौसला की। आ, कहानी इनकी जौनपुर से निकलती है, जौनपुर उत्तर प्रदेश से है ये। मैं जौनपुर गया, इनके घर भी गया था, बड़ा अच्छा लगा। इनके माँ बाप सभी लोग मिले। मिलने के बाद मैं कहा कि मैं भी मिलना चाहता हूं। सांप का डब्बा भर भर के रखा जिसमें सांप फुफकार मार रहे थे, फुफकारते थे। एक लोग नहीं, कई लोग मेरे साथ गए थे। फोन जब हुआ मुरली वाले हौसला तो कहे कि वीडियो बनाने मत दीजिएगा, हम सिर्फ घर का बना ले, कहे घर का भी बनाने मत दीजिएगा। आखिर जिस सांप को महज 12 से 24 घंटा लगभग बता रहा हूं रखने का हक होता है, आप पकड़िए, सांप पकड़िए। एक चीज और आपको मैं बता दूं, इससे पहले जब यूट्यूब नहीं था, क्या सांप नहीं थे? कभी आपने इतना सांप देखा है जैसे वीडियो में दिखा रहे हैं? आप बताइए, नहीं देखा होगा।
इस पत्रकार की बातों से आप समझ ही गए होंगे कि ये पत्रकार बिन बुलाया मेहमान बनकर बिना बताए मुरली वाले हौसला जी के घर इस उम्मीद में वीडियो बनाने के लिए गया था कि शायद मुरली वाले हौसला का वीडियो बना करके ये जब अपने फेसबुक पेज पे डालेगा तो इसको वो भी दर्शक मिल जाएंगे जो कि मुरली वाले हौसला के फॉलोअर हैं और यूट्यूब पर जो सब्सक्राइबर हैं। पर उसका सारा सपना उस वक्त धूमिल हो गया जब वो पहुंचा और इसे मुरली वाले हौसला घर पे नहीं मिले। मुरली वाले हौसला भला घर पे होते भी कैसे? अगर ये बता करके गया होता तब ये अपने बिजी वक्त में से कुछ वक्त निकाल करके इसको दे सकते थे कि इस टाइम में आप आइए, लेकिन ये बिना बताया गया था, इसलिए मुरली वाले हौसला इसे घर पे मिले ही नहीं। फ्रेंड्स, अब आप ही बताएं कि कोई अनजान आदमी आपके घर अचानक आपको बिना बताए आपसे मिलने चला आए और आप उस वक्त घर पे ना हो तो कायदे से उसे आपके आने का इंतज़ार करना चाहिए। अगर आप आने में असमर्थ हों तो उसे फिर अगली बार फिर कभी आना चाहिए। पर अगर वो व्यक्ति ऐसा ना करके आपके अनुपस्थिति में आपके घर वालों से आपके घर के अंदर का वीडियो बनाने का जिद करे तो ऐसी हालत में आपके घर वाले क्या करेंगे? निश्चित तौर पे वो फ़ोन करके आपसे पूछेंगे या उसे सीधे मना कर देंगे, यही करेंगे ना। ठीक यही काम इस दिव्यांग पत्रकार ने किया। वो अपने आप को इतना फुल कॉन्फिडेंस था, उसको लग रहा था कि वो कहीं भी जाना चाहेगा तो लोग उसे आसानी से घर में घुस जाने देंगे। इसी ठसक में उसने मुरली वाले हौसला के घर वालों से जब जीत की तो उन्होंने मुरली वाले हौसला को फ़ोन किया तो मुरली वाले हौसला ने भी उन्हें मना कर दिया। अब उन्होंने मना किस कारण से किया मैं तो ये नहीं जानता, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर एक आध सांप पकड़ करके उन्होंने रखा भी होगा और ये जब पत्रकार जा कर के जब उसका वीडियो बनाता, अगर उन सांपों के साथ लेकर के इस पत्रकार का कोई हादसा हो जाता तो उसे कौन बचाता और उसकी जवाबदेही किसकी होती। मुझे ऐसा लगता है कि इसीलिए मुरली वाले हौसला ने इस घमंडी पत्रकार को मना किया, पर इसने उनकी बातों को दूसरी तरह से ले लिया और बस यही बात उस पत्रकार को बुरी लग गई और उसने उसी समय मन में ये ठान लिया कि अब उसे मुरली वाले हौसला के खिलाफ पॉजिटिव वीडियो ना बना करके निगेटिव वीडियो बना करके उन्हें बदनाम करना है। और उसने कुछ दिनों पहले इस वीडियो को बनाया भी और 23 अक्टूबर को इसने उसे सोशल मीडिया पे अपलोड भी कर दिया। मुरली वाले हौसला को जानने वाले लोगों ने दिव्यांग पत्रकार के इस पेज पे जब दिव्यांग पत्रकार के द्वारा डाले हुए इस घटिया वीडियो को देखा तो वे लोग बहुत नाराज़ भी हुए और उन्होंने बहुत ज़्यादा मात्रा में इस पत्रकार को ट्रोल भी किया है। इस दिव्यांग पत्रकार ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि लोग उसे इतनी बुरी तरह से ट्रोल करेंगे। भाई मुझे तो ये समझ में नहीं आता कि ये दिव्यांग कैसे पत्रकार बन गया। पत्रकार का मतलब क्या होता है कि किसी भी चीज़ को अच्छे से रिसर्च करे, उसके बाद उस पर वीडियो बनाए, पर उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। मैं वीडियो में आगे जो बताऊंगा उससे ये बात आपको समझ में आ जाएगी। फ्रेंड्स, आप सबने एक कहावत तो ज़रूर सुनी होगी कि सावन के अंधे को हरा ही हरा नज़र आता है। ठीक उसी तरह से चोर को सारे लोग चोर ही नज़र आते हैं। अब ज़रा दिव्यांग पत्रकार की ये बातें सुनिए।
आज यूट्यूब चाहे हम हो चाहे कोई, आज एक बड़ा खुलासा मैं कर दे रहा हूं कि जो लोग कहते हैं ना कि मैं आवाज उठा रहा हूं। जो लोग कहते हैं ना कि मैं समाज की सहायता कर रहा हूं, कहीं ना कहीं सबका मंजिल सिर्फ पैसा है। चाहे हम हो, चाहे मुरली वाला हौसला हो, चाहे जो अपने आप को समझते हो, सभी का जिस दिन से सोशल मीडिया से पैसा आना बंद हो जाएगा उस दिन सभी लोग ना कोई सांप पकड़ेगा, ना कोई माइक उठा के चिल्लाएगा कि मैं तो आपकी आवाज उठा रहा हूं। ये बातें हमारी कुछ लोगों को थोड़ा सा लगेगी, लेकिन लगने का कोई शौक नहीं है मुझे, क्योंकि मैं भी उसी में हूं। अगर आज मुझे यूट्यूब से, सोशल मीडिया से पेमेंट नहीं आता तो मैं नहीं करता।
इस दिव्यांग पत्रकार की बातों से आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि ये पत्रकार किसी भी वीडियो को जब सोशल मीडिया पर डालता है तो उसका एकमात्र उद्देश्य होता है सिर्फ पैसा कमाना, और ये पैसा कमाने के लिए किसी भी हद तक गिर करके किसी भी लोगों को बदनाम करने के लिए किसी भी तरह का वीडियो बना करके अपलोड कर सकता है। और ठीक इसी तरह का घटिया प्रयास इस पत्रकार ने मुरली वाले हौसला के खिलाफ किया। पर इस पत्रकार को ये पता होना चाहिए कि मुरली वाले हौसला उस आसमान की तरह हैं जिस पे अगर कोई थूकने का प्रयास करेगा तो उसका थूक उसी के मुंह पर आकर के गिरेगा। इस सस्ते दर्जे के घटिया पत्रकार को ये पता होना चाहिए था कि मुरली वाले हौसला के यूट्यूब चैनल के करीब अठहत्तर लाख के आसपास सब्सक्राइबर्स हैं और ये चाहते तो खूब आराम से पंद्रह से बीस लाख रुपए महीने के यूट्यूब से कमा सकते थे, पर इन्होंने अपने यूट्यूब के मोनेटाइजेशन को बंद करके रखा है, यानी कि यूट्यूब से ये एक पैसा भी नहीं कमाते हैं। मैं इस वीडियो के माध्यम से इस लालची दिव्यांग पत्रकार से ये ज़रूर पूछना चाहूँगा कि उसने किस आधार पे ये आरोप लगाया था मुरली वाले हौसला जी पे कि यूट्यूब से बहुत सारे पैसे कमाते हैं। और इस पत्रकार ने जो आरोप लगाया था कि ये लोगों की भर भर के पैसे से मदद करते हैं, तो जहाँ तक इनके पैसे से मदद करने वाला बात है तो इस पत्रकार को मालूम होना चाहिए कि मुरली वाले हौसला नाम से एक एनजीओ फाउंडेशन भी है मुरली वाले हौसला जी के पास, जिसके ज़रिए इनको कुछ मदद आती है, जिसको कि ये गरीबों की मदद करने में उसका उपयोग करते हैं। भाई दिव्यांग पत्रकार, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि कैसे पत्रकार हो आप? आपको मुरली वाले हौसला जी पे अगर वीडियो बनाना था तो थोड़ा अच्छे से रिसर्च करके बनाते, ऐसे ही कुछ भी बना के डाल देते हो। फ्रेंड्स, अपने वीडियो में पत्रकार आगे कहता है कि मुरली वाले हौसला को सांपों को अपने घर में नहीं रखना चाहिए क्योंकि वे सांपों पर अत्याचार करते हैं। दिव्यांग भाई, पत्रकारिता अगर जब तुम कर ही रहे हो तो इतना तो ज़रूर ही जानते होगे कि इन सांपों के जहर से ही एंटीवेनम बनता है, यानी कि सांप के जहर की काट इसी से बनती है, सांप के जहर से ही बनती है। तो ये बताओ कि अगर कोई सांप तुम्हें काट ले तो तुम क्या करोगे? झाड़ फूक करवाने जाओगे? झाड़ फूक से ठीक हो जाओगे? अगर मुझे लग रहा है कि झाड़ फूक अगर करवाओगे तुम तो एक आध घंटे के अंदर ऊपर चले जाओगे, मानते हो ना? तुम्हें अपनी जान बचाने के लिए या जिसे भी सांप काट ले उसे अपनी जान बचाने के लिए सांपों का एंटीवेनम लेना ही होगा, उसके बिना कोई गुजारा नहीं है। पूरी दुनिया जानती है कि इन सांपों के जहर से ही एंटीवेनम बनता है, और पता नहीं तुम कहाँ से इतनी बेसिर पैर की बातें कर लेते हो यार, पत्रकार होते हुए भी। इतनी तो बेसिक जानकारी तुम्हें होनी ही चाहिए।
मुझे नहीं पता कि मुरली वाले हौसला इन सांपों का करते क्या हैं, लेकिन कुछ देर के लिए मान लिया जाए कि अगर ये सांपों का जहर निकाल करके उन संस्थाओं को देते हैं जो कि लोगों की जान बचाने के लिए उससे एंटीवेनम तैयार करते हैं, तो इसमें बुराई क्या है? फ्रेंड्स, अपने वीडियो में इस दिव्यांग पत्रकार ने मुरली वाले हौसला पे उनके द्वारा सांपों को ले जाकर गांव वालों के बीच छोड़ करके फिर से वीडियो बनाने का आरोप लगाया है, जो कि बिल्कुल निराधार और बेबुनियाद है। मैंने कई बार मुरली वाले हौसला को उनके यूट्यूब के वीडियो पर विशाल अजगर को पकड़ते हुए देखा है। विशाल अजगर के अलावा कई बार मैंने मुरली वाले हौसला को उनके वीडियो में कुत्तों को बचाते हुए भी देखा है, बड़ी बड़ी जो गांव में छिपकलियां पाई जाती है उनको भी और अन्य जानवरों को भी बचाते हुए देखा है। तो क्या मुरली वाले हौसला इन सारे जानवरों को अपने साथ गाड़ी में ढो करके ले जाते होंगे? क्या वे विशाल अजगर को उसके अंडों और बच्चों के साथ गांव में ले जाते होंगे और उसके लिए बिल बनाते होंगे और उसके बच्चों के लिए घोंसला बनाते होंगे? ऐसा लगता है। और उसके बाद फिर उनकी खुदाई करके बाहर निकालते होंगे, वो भी सैकड़ों गांव वालों के सामने। दिव्यांग भाई, मुझे तो ऐसा लगता है कि तुमने उनकी एक भी वीडियो ठीक से नहीं देखी है, इसीलिए तुम ऐसी अनर्गल बातें कर रहे हो। तुम्हें उनकी वीडियो को अच्छे से देखना चाहिए था, उसके बाद वीडियो बनाना चाहिए था। उनकी सारी वीडियो को मेरी सलाह है कि एक बार अच्छे से देखो और उसके बाद वीडियो बनाओ। रही बात मुरली वाले हौसला के पड़ोसियों की, जिनका हवाला देकर तुम उन पे आरोप लगा रहे हो कि मुरली वाले हौसला ऐसे हैं वैसे हैं, तो ये सभी लोग जानते हैं कि हर जगह सफल व्यक्ति जब होता है तो कुछ लोग ऐसे निकलते हैं जो कि देख करके जलते हैं और जलन के मारे तरह तरह के आरोप लगाते हैं उस व्यक्ति को बदनाम करने के लिए। आगे से तुम स्वच्छ और तथ्यों पर आधारित पत्रकारिता करो ताकि लोग तुम्हारे वीडियो को अच्छे से देखें और तुम्हें अप्रिशिएट करें। अंत में दिव्यांग भाई, मैं तुमसे यही कहना चाहूँगा कि जिस कीचड़ में तुम फंसे हुए हो उसमें किसी और को फंसा करके तुम दूध के धुले साबित नहीं हो सकते हो। इसलिए इस बात पर ध्यान दो। अगर मेरी बातों को ध्यान नहीं दोगे तो आने वाले समय में इसी तरह के अनर्गल वीडियो बनाते रहोगे तो तुम्हारे दिमाग को भी दिव्यांग होने से कोई नहीं बचा पाएगा। फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे औरों को भी शेयर करिएगा और हो सके तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। आज की वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।